कि वो 72 हूरों का जो बताया गया है मर्दों के लिए वो क्या है क्या है क्या वो याशी नहीं है और तो कुछ नहीं बताया कि ना शॉपिंग मॉल है ना लाइबरेरी है औरतों के लिए क्या है पर एक्जेंपल मैं बहुत अच्छे काम करती हूं सारे इसलाम के रूल फालो करत में अगर आप पढ़ेंगे सुरह रह्मान सुरह नमबर 55 की आयत नमबर 72 और सुरह वाख़या सुरह नमबर 56 की आयत नमबर 22 में हूर का जिकर किया जो जन्नत में मर्द को दी जाएगी इन आयतों को पढ़ने के बाद खवातीन ये सुचते है के अल्लह ने मर्द के लिए इतना बहतरीन ऐलान किया है तो औरत के लिए क्या है अगर आप पढ़ेंगे सुरह निसा सुरह नमबर 4 की आयत नमबर 40 इन लाह ला यजलिमू मिस्खाला जर्रतियूं बेशक अल्लह सुभानवा ताला अर्रा बराबर भी ना इनसाफ नहीं हैं जिस तरह इनसानी फितरत दुनिया में हैं वही फितरत जन्नत में भी होगी और वही फितरत के मताबिख मर्द को एक से ज्यादा बीवियां और सतर से ज्यादा हूरे जन्नत में मिलेगी और फित्रत के मताबिख औरत को दुनियावी शहोर ही मिलेगा अल्ला ने मर्द आदमी के तहफे को ऐलान करने का मतलब ये नहीं है के औरत के लिए कुछ नहीं है हो सकता है अल्ला ने हमें बिना ऐलान किये ही मर्द के तहफे से बहतरीन तहफा हमारे लिए रखा है क्यूंके अल्लह ने सूर निसा सूर नमबर 4 की आयत नमबर 124 में फर्माते हैं मर्द और और औरत को बराबर अजर देने का जिक्र किया है जजाक अल्लहु खेर